देखिए <clears throat> हम बात करने जा रहे हैं Lens Formula की। पहले तो पतले लेंस के बारे में बात की, थिन लेंस के बारे में, जिसको कि नाम दिया हमने लेंस मेकर्स फार्मूला। भाई साहब लेंस मेकर्स फार्मूला। अब हम एक लेंस लेंगे, उसमें ऑब्जेक्ट की डिस्टेंस, एक ऑब्जेक्ट रखेंगे, उसकी इमेज बनाएंगे। ऑब्जेक्ट की डिस्टेंस को किससे इंडिकेट करते हैं? <clears throat> यू से। इमेज की वी से। फोकल लेंथ, इसी में रिलेशन निकालना है। अरे बोले हमको मालूम one upon F is equal to one upon V plus one upon U कि minus one upon U, minus या प्लस, प्लस भी होता है। किसके लिए होता है? मिरर के लिए होता है। ये बड़ा कंफ्यूजन वाला होता है, ठीक है। देखो ध्यान से, तो पहले डायग्राम बनाया जाए। तो हमने कहा सपोज ये एक लेंस है, it is a convex lens. हमारी आंखों में यही लेंस होता है, हैं? और ये इसका ऑप्टिकल सेंटर है ओ, अच्छा नहीं लग रहा है, सी, और यहाँ पर एक ऑब्जेक्ट रखा हुआ है ओ ओ डैश। हमने कहा था इमेज बनाने के लिए कम से कम दो लाइट रे का रिफ्लेक्शन मालूम होना चाहिए। एक लाइट रे जो प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल गिरती है, आफ्टर रिफ्लेक्शन फोकस से होकर जाती है, एक ऑप्टिकल सेंटर से पास करा तो सीधे चली जाएगी, क्योंकि हम पतला लेंस लेके चल रहे हैं, ठीक है। तो एक लाइट रे ऐसे गिरी, इसका नाम दे दो ए, ओ ए, कहाँ से होकर जाएगी? फोकस से होकर जाएगी। <clears throat> और एक लाइट रे ऑप्टिकल सेंटर से जाएगी और they meet at the point where the image will form I I dash. अब एक क्वेश्चन ये उठता है कि भाई साहब एक ही जगह तो मीट, मीट कर रही है, तो यहाँ इसका खोपड़ी बन जाएगी, इसका पैर कहाँ बनेगा? एक, एक लाइट सीधे चली जाएगी, ठीक है, बन गई। अब इसको लिखेंगे क्या कि लाइट ये उधर गई उधर कुछ नहीं गई। आप लिखेंगे L is the convex lens, an object O dash is placed at the distance U from the lens and its image is formed at the distance V. ये Convex lens है, उसे यू दूरी पर एक वस्तु रखी है, इसका प्रतिबिंब वहाँ बन रहा है। बस, मतलब कहानी इतनी मत लिखिए <clears throat> कि एग्जामिनर जो है मैथमेटिक्स ढूंढता रह जाए कि ससुरा कैलकुलेशन कहाँ की है, मैथ तो खूब लगाया है सब। अब इसमें प्रूफ करने जा रहे हैं, सावधान, हमको डिस्टेंस प्रूफ करनी है, ठीक है। देखो ध्यान से, सही डायग्राम बना है ना? हाँ, आपको ट्रायंगल ये दिख रहा है, ये ट्रायंगल दिख रहा है, और दूसरा ट्रायंगल आपको ये दिख रहा है, दिख रहा है, ट्रायंगल सी ओ ओ डैश और सी आई I dash दिख रहा है। ये दोनों नब्बे डिग्री के हैं और ये दोनों एंगल भी इक्वल हैं, तो तीसरा एंगल अपने आप इक्वल हो जाएगा। तो ट्रायंगल दोनों कैसे हो गए, सिमिलर या कॉन्ग्रुएंट? सिमिलर। आप लिखेंगे triangle C O O dash is similar triangle C I I dash. ठीक है, सिमिलरिटी की थ्योरम क्या होती है? अगर दो ट्रायंगल सिमिलर हैं यानी कि समरूप हैं तो उनके करस्पॉन्डिंग साइड का रेशियो इक्वल होता है। करस्पॉन्डिंग साइड बोले तो इक्वल एंगल के सामने की साइड करस्पॉन्डिंग होती है। तो देखिए इसमें इस एंगल के सामने की साइड क्या है, ओ डैश अपान इसके सामने की साइड को I A dash is equal to C O upon C I. हमको इसकी जरूरत है नहीं ओ सी की, इसलिए उसको ले नहीं रहे हैं। ये क्वेश्चन नंबर हो गया वन। ठीक है, आगे देखिए ट्रायंगल आपको सी ए एफ दिख रहा है, दिखा ये ट्रायंगल सी ए एफ, और एक ये एफ आई आई डैश दिख रहा है, ये दोनों सेम है एंगल, ये नब्बे डिग्री है, तो दोनों ट्रायंगल कैसे हो गए, ये, ये भी सिमिलर हो गए। ट्रायंगल क्या लिखेंगे, C A F is similar triangle F I I dash. तो यहाँ भी <coughs> करस्पॉन्डिंग साइड का रेशियो इक्वल होगा, A C upon I I dash, A C upon I I dash is equal to F I upon C, नहीं पहले कौन सा ट्रायंगल लिया, एफ आई बाद में आएगा, C F, sorry C F upon F I. अब आपको चूंकि हाइट नहीं चाहिए, नहीं बोले हमें तो हाइट चाहिए और लंबे हो जाए, वो वाली हाइट नहीं है, वो तो हाइट के लिए लोग क्या क्या खाते हैं, क्या क्या खाते हैं, कॉम्प्लान खाते हैं, पीते हैं, अच्छा अच्छा, हाँ हम भी बहुत खाए कॉम्प्लान, देखो कितनी हाइट हुई, अगर ज़्यादा कॉम्प्लान खा लेते तो और हाइट <laughs> कम हो जाती, अरे खैर होता होगा। नहीं नहीं नहीं, हमको मतलब ये वाली हाइट नहीं चाहिए, अपनी हाइट तो चाहिए, अभी तो ठीक है, सब बढ़िया है। बड़ा हुआ तो क्या हुआ, जैसे पेड़ खजूर, पंथी को छाया नहीं, फल लागे दूर, क्या मतलब उस हाइट का है? हमारे कौन प्रधानमंत्री थे, छोटे से थे, लाल बहादुर शास्त्री साहब, छोटे से थे, बहुत छोटी सी गाड़ी चलते थे, बट बेचारे मकान नहीं बना पाए कभी। तो उनसे कहा कि आप छोटी गाड़ी भी चलते हो, बोले हम छोटे आदमी छोटी गाड़ी चलते हैं। तो वो खैर वो तो रहे नहीं बेचारे। एसी को क्या लिख सकते हैं, ओ डैश लिख सकते हैं, यानी एसी की जगह क्या लिखा जा सकता है, O dash upon I I dash is equal to C F upon F I. क्यों लिखा आपने, इक्वेशन नंबर टू आप लिखेंगे भाई ए सी की वैल्यू ओ डैश है। क्यों? क्योंकि हमको इसकी आवश्यकता नहीं थी तो हमने हटा दिया। अब अगर इन दोनों इक्वेशंस को देखिए तो दोनों के लेफ्ट हैंड साइड इक्वल है, तो राइट हैंड साइड भी इक्वल हो जाएंगे बाय इक्वेशन वन एंड टू। तो ये क्या हो जाएगा, C O upon C I is equal to C F upon F I. इसको इक्वेशन नंबर थ्री डाल दीजिए। आपको डिस्टेंसेस यहाँ पर रखनी है, डिस्टेंस मेजर कहाँ से करनी है आपको, ऑप्टिकल सेंटर से मेजर करनी है, ठीक है। तो सभी दूरियां हम निकालने जा रहे हैं, तब तक यहाँ तक पहुँचिए पहले आप।
देखिए इधर की दूरियां कैसी होंगी, निगेटिव, उधर की दूरियां कैसी होगी, पॉजिटिव। क्यों? अकॉर्डिंग टू कोऑर्डिनेट सिस्टम नहीं, अकॉर्डिंग टू कोऑर्डिनेट सिस्टम तो है ही है। नियम क्या होता है, दूरी कहाँ से नापेंगे, सी से, ऑप्टिकल सेंटर नहीं, वही वही नाम सुन लो, उसका नाम वही है, ऑप्टिकल सेंटर से। अगर लाइट इधर जा रही है, मतलब लेंस की तरफ आ रही है, जा रही है, लाइट की तरफ जाओगे तो दूरी पॉजिटिव होगी, लाइट के अपोजिट जाओगे तो दूरी निगेटिव होगी, ठीक है। तो लाइट इधर से आ रही है तो ये दूरियां निगेटिव आ रही हैं, लाइट उधर ही जा रही है तो वो दूरियां पॉजिटिव हो रही हैं। बाई चांस कोऑर्डिनेट सिस्टम के हिसाब से डायग्राम भी बनाया गया है। इधर देखिए, अगर मैं इस ऑब्जेक्ट को यहाँ रख देता इधर और इमेज, इमेज इधर बनाता, तब भी दूरी वहाँ पर हम पॉजिटिव या निगेटिव लेते, क्योंकि अगर ये ऑब्जेक्ट यहाँ रखा होता, लाइट ऐसे डालते, इमेज यहाँ बनाते और दूरी ऐसे नापते तो दूरी कैसे ली जाती, तब भी निगेटिव ली जाती, क्योंकि लाइट के अपोजिट वो है, ठीक है। देखिए अब आप बात करते हैं सी ओ की। सी ओ क्या होगा, सी से ओ की दूरी यू है ना, प्लस या माइनस, माइनस। बात करते हैं सी आई की। सी आई है इमेज की दूरी we, plus या माइनस, प्लस। बात करते हैं सी एफ की। सी एफ है फोकल लेंथ एफ, प्लस या माइनस, प्लस। बात करते हैं एफ आई की। ये तो रास्ते से दूरी नाप रहे हो एफ आई, तो एफ आई तो कोई दूरी होती नहीं, तो क्या करेंगे, <clears throat> सी आई में से सी एफ माइनस करेंगे, तो C I minus C F, तो सी आई बोले तो वी, सी एफ बोले तो एफ। सभी वैल्यू निकल गई। इन सभी वैल्यू को उठाइए और इक्वेशन नंबर थ्री में पुट कर दीजिए। ये नोट कर लिया ना, putting all these values, putting all these values in equation three. देखो सी ओ बोले तो माइनस का यू अपान सी आई बोले तो प्लस का वी, सी एफ बोले तो प्लस का एफ और एफ आई बोले तो V minus F. Doing cross multiplication तो minus U V plus U F is equal to V F. चूँकि यू के साथ वी, यू के साथ एफ अलग अलग कर दो, dividing by U F, dividing by U V F, तो minus U V upon U F plus U F upon U V F is equal to V F upon U V F. Cancel cancel करते हैं, गलती ना हो गई हो कहीं। यहाँ क्या बचेगा, माइनस का वन अपान एफ, यहाँ क्या बचेगा प्लस का वन अपान वी, यहाँ क्या बचेगा one upon U. One upon F उधर ले जाओ तो one upon F is equal to one upon V minus one upon U. This is the lens formula for convex lens. समझ में आई बात? मिरर फार्मूला भी ऐसे ही होता है, बस मिरर में ये डिस्टेंस पॉजिटिव होती है, ठीक है, नोट करिए।
देखो इसको प्रूफ करने के लिए मेन डायग्राम होता है कि कैसे डायग्राम करेंगे, कौन से ट्रायंगल को सिमिलर प्रूफ करना है, ये देखना पड़ेगा आपको, ठीक है। बस ये देखना कि आपको हाइट से मतलब नहीं है, केवल ऑब्जेक्ट की डिस्टेंस से मतलब है, इमेज की डिस्टेंस से मतलब है, ठीक है। ज़रा इसका डायग्राम बनाते हैं, थोड़ा लेंस वैसा डी शेप्ड है, ठीक है, समझ में आ रहा है ना, Concave lens है ये, तो अच्छी यही बात है। वो ऑब्जेक्ट है, यहाँ से एक लाइट ओ गिरी, कहाँ जाएगी ये? ये प्रिंसिपल एक्सिस से दूर हटेगी ना, तो पीछे बढ़ाने पर कहाँ से निकलती हुई अपीयर होती है? फोकस से निकलती हुई अपीयर होती है, लग रहा है यहाँ से निकल रही है, ये तो सीधे जाएगी ऐसे, ठीक है, फोकस से, और एक ऑप्टिकल सेंटर से होकर जाएगी, वो सीधे चली जाएगी। अच्छा, एक सीधे जाती है जो कि नॉर्मली कहीं रिफ्लेक्ट नहीं होती, यहाँ पर दोनों कट कर रही हैं, यहाँ पर इसका इमेज आई I dash बनता है। तो डायग्राम तो क्लियर हो गया। तो आप क्या लिखेंगे, L is a concave lens, O O dash is an object, its image is formed at I dash. काम खत्म। कैसे इमेज फॉर्म हुआ वो अपने आप from the diagram it is clear, ठीक है। प्रूफ बिल्कुल उसी की तरह है, डिटो सेम है। देखिए ये ऑब्जेक्ट की दूरी है you, image की दूरी है ये वी, और ये फोकल दूरी है एफ, ठीक है। आप ट्रायंगल वही लेने बिल्कुल, और अगर आप चाहें पिछला वाला प्रूफ करना वही डिटो उतार दीजिए, वही प्रूफ है आपका, लेकिन अब थोड़ा सा देखना पड़ेगा ना। देखिए आपको ट्रायंगल सी ओ ओ डैश दिख रहा है, ये ऐसे बना है ना ट्रायंगल, ऐसे ऐसे बना है ना, क्यों सी ओ ओ डैश ऐसे बना है ना, और बीच में ये लटक गई है ये आई I dash, तो एक बड़ा ट्रायंगल दिख रहा है, एक छोटा दिख रहा है, ये दोनों के 90 डिग्री एंगल है और ये एंगल दोनों में कॉमन है, तो तीसरा अपने आप इक्वल हो जाएगा। भाई दो अगर एंगल सेम है तो तीसरा एंगल अपने आप सेम हो जाएगा, तो दोनों ट्रायंगल कैसे हो गए सिमिलर। कांग्रुएंट का मतलब होता है उसका साइज बराबर हो जाता है, ठीक है। जैसे आप चप्पल मम्मी ढूंढे कहाँ गए कहाँ गए, गए नहीं, अर्पिता पहन गई है, जो भी नाम है, तो पता चला अर्पिता के पैर जो हैं मम्मी के पैर के बराबर हो गए, कांग्रुएंट हो गए। पापा शर्ट ढूंढ रहे हैं, कहीं कौन कहीं राजवर्धन पहन गए, <laughs> तो राजवर्धन पता चला कि <laughs> पापा ढूंढ रहे हैं नई शर्ट, ठीक है। तो यानी कि वो कांग्रुएंसी हो गई जाकर के, ठीक है। और जब किसी के यहाँ छोटा बच्चा होता है, कहने पापा पड़ा है, पापा मम्मी पड़ा है, मम्मी की इतनी बड़ी नाक है, बच्चे की इतनी बड़ी नाक है, तो कहाँ से पड़ा है, मम्मी का मुँह इतना बड़ा है, तो वो सिमिलर हुआ जा करके, है नहीं। जब चप्पल पहन के आ जाओगे तो कपड़े पहनना शुरू कर दोगे तब कांग्रुएंसी हो जाएगी। देखिए ट्रायंगल सी ओ ओ डैश और सी आई आई डैश सिमिलर है, triangle C O O dash it's similar triangle C I I dash. ये सिमिलरिटी का साइन होता है, यानी नाक नक्शा एक जैसा, ये नाक ऐसी बनी है और ये हाथ पैर भी एक जैसे हो गए, तो ये कांग्रुएंसी का साइन होता है। लोगों ने जानबूझ के थोड़ा सा ऐसा बनाया होगा, ठीक है। हाँ सिमिलर हो गए तो क्या होगा, O O dash upon I I dash, O O dash upon I I dash is equal to C O upon C I. Equation number one डाल दो। अब ट्रायंगल पहचानते हैं, देखो ध्यान से, आपको एफ ए सी दिख रहा है, एफ सी ए, और ये ए, ये दिख रहा है आपको triangle A C F similar triangle C I I F I I dash, F I I dash. देखो ए सी एफ में एफ है, एफ आई आई डैश में एफ है, और ये दोनों के 90 डिग्री हैं, तो दोनों ट्रायंगल कैसे हो गए, सिमिलर हो गए। अब सिमिलरिटी में ध्यान रखिए, आपके पास ओ डैश है पहले, ठीक है, तो आप यहाँ पर पहले क्या लिखेंगे, ए सी, तो A C upon, A C upon I I dash is equal to A C बोले तो बड़ा वाला triangle F C upon F I. ये दोनों साइड इक्वल हो सकती हैं, ये गड़बड़ है, ए सी यहाँ पर आ रहा है, ए सी किसके इक्वल दिख रहा है आपको, तो यानी कि इसको लिख सकते हैं O dash upon I I dash is equal to F C upon F I. Question number two one two लिख देंगे as A C is equal to O dash. इन दोनों इक्वेशंस को देखिए, दोनों के लेफ्ट हैंड साइड इक्वल है, तो दोनों के आर एच एस भी इक्वल हो जाएंगे। तो बाई इक्वेशन वन एंड टू देखिए दोनों क्या मिल रहा है आपको, आपको मिल रहा है C O upon C I is equal to F C upon F I. ये क्वेश्चन नंबर थ्री डालो, वैल्यू यहाँ पर ही रखनी है, नोट करिए यहाँ तक। अच्छा, अब, अब आप कहेंगे अगर Lens Formula आया तो आपको जब वो थिन लेंस बोल दें या लेंस मेकर्स बोल दें तब वो वाला पहले वाला करेंगे। Lens Formula आएगा तो यही करेंगे, नाइन्टी परसेंट नहीं आएगा, नहीं मतलब नाइन्टी परसेंट नहीं आता है, अब है तो हम बता रहे हैं। अब देखो ध्यान से, डिस्टेंस कहाँ से मेजर करनी है, सी से, और बाई चांस इधर की सभी दूरियां इधर ही हैं तो सब कैसी होंगी, negative. C O is equal to minus का U, C I is equal to minus का V, F C is equal to minus का एफ, एफ आई। अब एफ आई दूरी तो अधूरी है, तो एफ आई को क्या करेंगे, एफ सी में से आई सी माइनस कर दें, तो F C minus I, I C, F C minus F और माइनस ये माइनस का वी होगा तो प्लस का वी हो जाएगा। सभी वैल्यू मालूम हो गई, इन सभी को उठाइए और इक्वेशन नंबर थ्री में पुट करिए। Putting all these values, putting all these values In equation 3। देखो सी ओ की वैल्यू क्या है, माइनस के यू, सी आई की वैल्यू क्या है, माइनस का वी, एफ सी की वैल्यू क्या है, माइनस का एफ, इसकी वैल्यू है माइनस का एफ प्लस का वी। क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे क्या आएगा, U F minus U V is equal to F V. U V F से डिवाइडिंग करेंगे, डिवाइडिंग बाई यू वी एफ। क्यों ऐसा करते हैं, अलग-अलग रखने के लिए, नहीं तो ये भी आंसर सही है, लेकिन इसमें भी कंफ्यूजन होगा ना, यू के साथ कौन है, वी के साथ कौन है। तो ये हो जाएगा U F upon U V F minus U V upon U V F is equal to F V upon U V F. क्या निकलेगा यहाँ से, one upon V minus one upon F is equal to one upon U है। वन अपान एफ उधर ले जाओगे तो one upon F is equal to one upon V minus one upon U. ये ध्यान रखिए, जब न्यूमेरिकल लगाएंगे तो you put the value with sign, value जो है विद साइन रखी जाएंगी, ठीक।